टी सिरीज के को ओर्नर क्रिशन कुमार की बेटी तिशा 20 साल की उम्र में कैंसर के कारण चल बसी मुंबई में कल तिशा का प्रेयर मिट रखा गया था जिसमें फिल्म इंडास्ट्री और मुजिक इंडास्ट्री के सभी दिगज आर्टिस्ट मौजूद रहे इसे prayer meet से एक video viral हो रहा है यह video सोनु निगम का है क्योंकि prayer meet में सोनु निगम बेहद दुखी और emotional होते नजर आए सोनु निगम की इस video में देखा जा सकता है कि वो टिशा के पिता कृष्ण कुमार के पास जाते हैं और उनकी गोदी में सिर रख कर फूट फूट कर रोने लगते हैं सोनु निगम की यही विडियो वाइरल हो रही है और लोग इस प्रेयर मीट में सोनु निगम का इतना जादा दुखी होने को जज़ करते नजर आ रहे हैं लोगों का क्याना है कि शान पीछे ही खड़े हैं वो भी उतने ही बड़े कलाकार है और T-Series से उनके भी इतने ही अच्छे रिष्टे हैं उनके चेहरे पर भी दुख नजर आ रहा है लेकिन वो ये सारी ओवर आक्टिंग नहीं कर रहे हैं एक शक्स ने तो ये भी कहा कि हद हो गई है सोनु निगम की उन्हें खुद को क्रिशन कुमार को संभालना चाहिए क्योंकि क्रिशन कुमार की बेटी मरी है उनको दुख होगा वो रो रहे होंगे तो उन्हें संभाले उसकी जगे खुद सोनु निगम रो रहे हैं प्रिशन कुमार उन्हें संभाल रहे हैं ये तो पूरी उल्टी धारा बहती नजर आ रही है। लोगों ने कहा था कि सोनु निगम ये सब हरकते सिर्फ कैमरा के लिए करते हैं और ओवर एक्टिंग करते हैं लेकिन जहां पर कला है जहां पर म्यूजिक इंडस्ट्री की बात है तो वहां पर ये गुरू शिश्यु वाली परंपरा चलती आ रही है बस हां इन दिनों देखन को कम मिलती है यही कारण है कि सोनु निगम ने ये किया तो वो हाइडाइट हो गया और कुछ लोगों ने इसे ओवर आक्टिंग भी कह दी लेकिन सोनु निगम के फैंस का मानना है कि वो जैनूनली ये सब कर रहे हैं हाला कि ये तो अब सोनु निगम ही बता सकते हैं कि अप अपने सारे साथियों को लेकर क्यों सोनु निगम अपने सारे कलीक्स को लेकर अब बेहत इमोशनल और सेंसिटिव हो गए हैं